आस्मान से दुनिया देखने का मज़ा कुछ और ही है फरस कीजे आप हेलिकॉप्टर में सवार हैं और उपर से खेद खलियान और पहाड़ों को नहा रहे हैं तो कितना हसीन हो गई अनुभव हेलिकॉप्टर में बैट कर किसी वाइल लाइफ सैंक्चुरी या बर्फ में लिखती पहारियों को नहारने का मौका मिले तो भला कौन गवाना चाहेगा यही वज़ा है कि रोमांच से भरपूर हेले टूरिजम में विदेशियों की ही नहीं बलकि भारतियों की भी दिल्चस्पी बढ़ने लगी है बांदवगर, आगरा, जेपूर यही इस्तान है अभी जो कि फॉर्नर्स आके यहाँ पर हेली टूरिजम के लिए जाते हैं और कुछ हेली टूरिजम से हैं जो कि उदेपूर, जोदपूर, डेजर्स में लैलिंग का है पंची की नजर से दुनिया को देखना किसी के जिन्दगी के यादकार पल हो सकते हैं लेकिन ये खुशी आपको कुछ पलों के लिए ही मिल सकेगे क्योंकि इसमें खर्चा भी पल पल के हिसाब से होता है डेकन एविएशन जैसी कंपनिया हेलेकॉप्टर में आपको बैठा कर घुमाती तो है लेकिन इस रोमाज कार यनभव के लिए आपको एक घंटे के लिए 42,000 से लेकर एक लाख रुपए जैसी मोटी रकम अदा करने पड़ सकती है देटी आगरा, आगरा जैपुर, रंधंबोर, काना वाइडलाइफ जैसे रूट्स के दो घंटे के पैकेजेस की कीमते डेड़ लाख रुपए से साड़े चार लाख रुपए तक हो सकती है लेकिन रुमांच के शौकीनों के लिए सिर्फ दो से चार घंटों के लिए ये कीमत चुकाना भी एक रुमांच कारी अनभव है सर्दियों के मौसम में हेली टूरिजम पैकेज़ेस में सबसे ज्यादा एक्जॉटिक है हेली स्कींग अन्चोई पहारियों पर स्कींग का मज़ा लूटने वाले फिलहाल दुनिया में मुश्किल से तीन हजार सेलानी है तांका, जी बिजनस, दिल्ली